कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। Rajusrivastava के PRO का निधन हो गया। बड़ी खबर सामने आ रही है, कलाकार Rajusrivastava के PRO का निधन। हादसे में हुआ PRO Pradipsrivastav का निधन। देर रात अज्ञात वाहन की टक्कर से हुई प्रदीप की मौत। बछरावां थाना क्षेत्र के अघौरा के पास हुआ हादसा। पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लिया। कलाकार Rajusrivastava के PRO का निधन, बड़ी खबर सामने आ रही है। हादसे में हुआ PRO Pradipsrivastav का निधन। देर रात अज्ञात वाहन की टक्कर से हुई प्रदीप की मौत। बछरावां थाना क्षेत्र के अघौरा के पास हुआ हादसा। पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लिया। कलाकार Rajusrivastava के PRO का निधन, बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां अज्ञात वाहन की टक्कर से हुआ PRO Pradipsrivastav का निधन। देर रात अज्ञात वाहन की टक्कर से हुई प्रदीप की मौत। बछरावां थाना क्षेत्र के अघौरा के पास का बताया जा रहा है यह हादसा। बड़ी खबर सामने आ रही है। पुलिस ने मृतक के शव को कब्जे में लिया, पोस्टमार्टम के लिए भेजा। और इस खबर पे हमारे साथ संवाददाता ओम शंकर शुक्ला जुड़ चुके हैं। ओम, क्या कुछ जानकारी है, कितने बजे हुआ यह हादसा?
देखिए, ये रायबरेली से जो है ये बछरावां से लालगढ़ मार्ग पर हादसा हुआ है और जो है Rajusrivastava के जो PRO थे Pradipsrivastav, मौके पर ही उनकी दर्दनाक मौत हो गई है। देर रात वो बछरावां से लालगंज राजमार्ग पर यह हादसा हुआ है।
सड़क हादसा है या इसे संभावित हादसा बताया जा रहा है?
नहीं, ये अज्ञात वाहन की टक्कर से दुर्घटना घटी है, जिससे ये बहुत ही दुखद है रायबरेली जिले के लिए, क्योंकि वो यहीं के रहने वाले थे और कहीं ना कहीं जो है Rajusrivastava के जो समर्थक हैं उनके लोगों के आने का भी सिलसिला चालू हो चुका है, क्योंकि घटना देर रात की है और लोगों को जानकारी नहीं हो पाई थी।
जी ओम शंकर, हम ये जानना चाहते हैं कि Rajusrivastava की तरफ से अभी तक कोई प्रतिक्रिया आई है क्या, वो भी वहां पहुंचने वाले हैं?
हाँ, अब धीरे धीरे अब ये खबर हुई है कि जो मृतक थे उनकी पहचान जो है वो Rajusrivastava के PRO के रूप में हुई है, तो कहीं ना कहीं अब लोगों का धीरे धीरे जमावड़ा भी लगना शुरू हो चुका है।
जी ओम शंकर, हम ये जानना चाहेंगे कि मृतक का निवास कहाँ है?
मृतक रायबरेली शहर के ही क्षेत्र के रायबरेली जिले के ही जनपद के रहने वाले हैं और ये जो है ये अपने किसी कार्यक्रम से जो है जा रहे थे लालगंज, तभी जो है बछरावां और लालगंज के राजमार्ग जो है जिसको बांदा बहराइच राजमार्ग भी कहा जाता है, अज्ञात वाहन की टक्कर से ये हादसा हुआ है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता ओम शंकर जुड़े थे रायबरेली से।
उत्तराखंड दौरे पर जाएंगे पीएम मोदी। बड़ी खबर सामने आ रही है। हल्द्वानी के दौरे पर रहेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। 23 परियोजनाओं का उद्घाटन शिलान्यास करेंगे प्रधानमंत्री। 17,500 करोड़ रुपए के अधिक की परियोजनाओं की देंगे सौगात। उत्तराखंड दौरे पर जाएंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। हल्द्वानी के दौरे पर रहेंगे प्रधानमंत्री मोदी। 23 परियोजनाओं का उद्घाटन शिलान्यास करेंगे प्रधानमंत्री। 17,500 करोड़ रुपए से अधिक की परियोजनाओं की देंगे सौगात। उत्तराखंड दौरे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। पीलीभीत दौरे पर जाएंगे सीएम योगी। बड़ी खबर सामने आ रही है। 70 विकास परियोजनाओं की देंगे सौगात। जनविश्वास यात्रा को संबोधित करेंगे सीएम। कार्यक्रम में वित्त मंत्री समेत कई नेता रहेंगे मौजूद। पीलीभीत ड्रमंड राजकीय इंटर कॉलेज में होगा कार्यक्रम। पीलीभीत दौरे पर जाएंगे सीएम योगी। 70 विकास परियोजनाओं की देंगे सौगात। बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां पीलीभीत को आज बड़ी सौगात देने वाले सीएम योगी। जनविश्वास यात्रा को संबोधित करेंगे सीएम। कार्यक्रम में वित्त मंत्री समेत कई नेता रहेंगे मौजूद। गोरखपुर दौरे पर जाएंगे डिप्टी सीएम। बड़ी खबर, लखनऊ से रवाना होंगे deputy CM doctor Dinesh Sharma. Maharajganj में जनविश्वास यात्रा को करेंगे संबोधित। गोरखपुर दौरे पर जाएंगे डिप्टी सीएम। लखनऊ से रवाना होंगे deputy CM doctor Dinesh Sharma. Maharajganj में जनविश्वास यात्रा को करेंगे संबोधित। बड़ी खबर सामने आ रही है। गोरखपुर दौरे पर जाएंगे डिप्टी सीएम दिनेश शर्मा। लखनऊ से रवाना होंगे deputy CM doctor Dinesh Sharma. जनविश्वास यात्रा को करेंगे संबोधित। महाराजगंज में जनविश्वास यात्रा का आज आयोजन किया जा रहा है, जहां पे संबोधित करेंगे उसे डिप्टी सीएम। आज रवाना होंगे लखनऊ से। महाराजगंज में जनविश्वास यात्रा को संबोधित करने के लिए रवाना होंगे लखनऊ से। गोरखपुर दौरे पर जाएंगे deputy CM. Chief secretary DS Mishra को 1 साल 31 को सेवानिवृत्त होने वाले थे चीफ सेक्रेटरी। उत्तर प्रदेश के भावी चीफ सेक्रेटरी है DS Mishra. Chief secretary DS Mishra को 1 साल का एक्सटेंशन, 31 को सेवानिवृत्त होने वाले थे chief secretary DS Mishra. Uttar Pradesh के भावी चीफ है Dayashankar Mishra. Chief secretary DS Mishra को 1 साल का एक्सटेंशन, यानी उनके काम को देखते हुए उनकी सेवानिवृत्ति को टाल दिया गया है। 1 साल उनका कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। दयाशंकर मिश्रा का 1 साल कार्यकाल बढ़ा दिया गया है। चीफ सेक्रेटरी दयाशंकर मिश्रा को 1 साल का एक्सटेंशन मिला है। 31 को सेवानिवृत्त होने वाले थे सेक्रेटरी डीएस मिश्रा। बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां प्रदेश के भावी चीफ सेक्रेटरी है DS Mishra. Chief secretary DS Mishra को 1 साल का एक्सटेंशन, 31 को सेवानिवृत्त होने वाले थे। उनके काम को देखते हुए उनका कार्यकाल को बढ़ा दिया गया है। 1 साल तक के लिए ये कार्यकाल बढ़ा दिया गया है, जहां 31 तारीख को सेवानिवृत्त होने वाले थे।
कई जिलों का दौरा करेंगे सीएम योगी। बड़ी खबर सामने आ रही है। गोरखपुर, महाराजगंज, पीलीभीत दौरे पर रहेंगे सीएम। गोरखपुर में वाटर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का करेंगे लोकार्पण। कई विकास परियोजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास करेंगे। गोरखपुर में महंत दिग्विजय नाथ पार्क में करेंगे जनसभा। महाराजगंज के फरेंदा से जनसभा को करेंगे संबोधित। कई जिलों का दौरा करेंगे सीएम योगी। गोरखपुर, महाराजगंज, पीलीभीत दौरे पर रहेंगे सीएम योगी। गोरखपुर में वाटर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का करेंगे लोकार्पण। कई विकास योजनाओं का लोकार्पण शिलान्यास करेंगे सीएम। गोरखपुर में महंत दिग्विजय पार्क में कार्यक्रम, महाराजगंज के फरेंदा से जनता को करेंगे संबोधित। गोरखपुर महाराजगंज में आज कार्यक्रम होगा जिसमें सीएम संबोधित करेंगे जनता को। कई विकास योजनाओं का लोकार्पण शिलान्यास करेंगे सीएम। बड़ी खबर सामने आ रही है। गोरखपुर में महंत दिग्विजय नाथ पार्क में करेंगे जनसभा। और इस खबर में हमारे साथ संवाददाता गोविंद कुशवाहा जुड़ चुके हैं गोरखपुर से। गोविंद, क्या कुछ तैयारी है आज सीएम के आगमन से पहले?
आज प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गोरखपुर आएंगे। कल भी उनका दौरा गोरखपुर था, क्योंकि किसी कार्यक्रम से वो फिर लखनऊ के लिए रवाना हो गए। आज गोरखपुर में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ लगभग 10 बजे के आसपास आएंगे। वाटर स्पोर्ट जो बन के तैयार है उसका वो लोकार्पण करेंगे और बोट में बैठ के वो खुद वहां सैर भी कर सकते हैं।
जी गोविंद, हम ये जानना चाहेंगे कि आज कहाँ कहाँ के दौरे पर रहेंगे सीएम योगी आदित्यनाथ और गोरखपुर को कौन कौन सी सौगात दे सकते हैं?
देखिए, गोरखपुर की बात करें तो लगातार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ गोरखपुर वासियों को सौगात पे सौगात दे रहे हैं, क्योंकि कल भी उन्होंने लगभग 525 करोड़ रुपए के सौगात से गोरखपुर वासियों को नवाजा था। आज वो स्पोर्ट का जो वाटर पार्क है उसका उद्घाटन करेंगे। उसके बाद कई बड़ी योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास कर सकते हैं।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ गोविंद कुशवाहा संवाददाता जुड़े थे गोरखपुर से। संत कबीर नगर में बीजेपी की जनविश्वास यात्रा पहुंचेगी मेहदावल। दो विधानसभाओं से होकर गुजरेगी जनविश्वास यात्रा। स्वतंत्र देव सिंह और मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह रहेंगे मौजूद। जनविश्वास यात्रा का होगा स्वागत। गृहमंत्री अमित शाह करेंगे रैली को संबोधित। संत कबीर नगर में बीजेपी की जनविश्वास यात्रा पहुंचेगी मेहदावल। दो विधानसभाओं से होकर गुजरेगी जनविश्वास यात्रा। स्वतंत्र देव सिंह और मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह रहेंगे मौजूद। जनविश्वास यात्रा का होगा भव्य स्वागत। गृहमंत्री अमित शाह करेंगे रैली को संबोधित।
संत कबीरनगर में बीजेपी की जनविश्वास यात्रा आज पहुंचेगी। जनविश्वास यात्रा मेहदावल पहुंचेगी, जहां पे दो विधानसभाओं से होकर गुजरेगी ये जनविश्वास यात्रा। स्वतंत्र देव सिंह और मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह मौजूद रहेंगे। गृह मंत्री अमित शाह इसे संबोधित करेंगे। जन विश्वास यात्रा का भव्य स्वागत होगा। गृह मंत्री अमित शाह इस रैली को संबोधित करेंगे। चुनाव से पहले सपा को लगा बड़ा झटका, बड़ी खबर सामने आ रही है। कानपुर के सपा पार्षद कांग्रेस में हुए शामिल। कांग्रेस एमएलए की अगुवाई में हाजी सुहेल अहमद ने ली सदस्यता। चुनाव से पहले सपा को लगा बड़ा झटका, कानपुर के सपा पार्षद कांग्रेस में हुए शामिल। कांग्रेस एमएलए की अगुवाई में हाजी सुहेल अहमद ने ली सदस्यता। तो सुहेल अहमद सपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। चुनाव से पहले सपा को यह बड़ा झटका लगा है। सपा पार्षद कानपुर से सपा पार्षद कांग्रेस में शामिल हो गए हैं। बड़ा झटका लगा है सपा को। कांग्रेस एमएलए की अगुवाई में हाजी सुहेल ने सदस्यता ग्रहण की है कांग्रेस की। चुनाव से पहले सपा को यह बड़ा झटका लगा है। बड़ी चुनावी खबर सामने आ रही है, जहां कानपुर से सपा पार्षद कांग्रेस में शामिल हुए। कांग्रेस एमएलए की अगुवाई में हाजी सुहेल अहमद ने ली सदस्यता। कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण कर ली है, सपा का दामन छोड़ दिया है। बड़ी खबर सामने आ रही है, चुनाव से पहले सपा को यह बड़ा झटका लगा है। कानपुर नगर से संवाददाता रिजवान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रिजवान, क्या कुछ जानकारी है आपके पास?
सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, सीसा मऊ के ये एक कद्दावर नेता है जो सपा छोड़कर कांग्रेस में शामिल हुए।
जी, तो ये कितना बड़ा झटका है सपा के लिए, क्योंकि कांग्रेस में शामिल हो गए हैं सपा पार्षद, वो भी कांग्रेस के एक अच्छी सीट से माने जाते हैं, तो क्या कहेंगे इस पे?
एक कांग्रेस के ये सपा को एक बहुत बड़ा झटका रहा क्योंकि ये सपा के अच्छे अच्छे नेता थे और वहां पर और क्षेत्रीय पूर्व पार्षद दल के नेता भी रह चुके हैं। और क्या बोलते हैं, अब ये जब ये बड़ा झटका था इनके लिए कि ये जो सपा छोड़कर कांग्रेस में है।
जी रिजवान, हम सुहेल अहमद के काम के बारे में भी जानना चाहेंगे कि वो अपनी विधानसभा में कैसा काम करते हैं, जो पार्षद का पद उनके पास है, उन्होंने किस तरह के काम करे अपने पद पर रहते हुए।
इनके काम बहुत ही अच्छे रहे हैं। इन्होंने लाइब्रेरियां तक का निर्माण करवाया है। बाकी पार्षद के साथ साथ इन्होंने जनता के ऐसे काम करते हैं, जनता के दिलों पे रहने वाले हैं सब ये यहाँ पर पार्षद थे।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे संवाददाता रिजवान आलम जुड़े थे कानपुर नगर से।
फतेहपुर में छाया घना कोहरा, घने कोहरे के चलते कम हुई विजिबिलिटी, 50 मीटर से भी कम हुई विजिबिलिटी। वाहनों में लाइट जलाकर चलने को मजबूर लोग। फतेहपुर में छाया घना कोहरा, तस्वीरें देख सकते हैं आप किस तरह से घना कोहरा छाया है। बारिश के बाद कोहरे का कहर ज्यादा देखने को मिल रहा है। लगाम लगती हुई नजर आ रही है ट्रैफिक पे, विजिबिलिटी कम हो गई है, लाइट जला के चलने को मजबूर नजर आ रहे हैं लोग। जो रफ्तार है वाहनों की वो धीमी नजर आ रही है घने कोहरे की वजह से। फतेहपुर में घना कोहरा छाया है जिसकी वजह से सड़कें सुनसान नजर आ रही हैं और जहां पे गाड़ियां चल रही हैं उनकी रफ्तार बहुत धीमी नजर आ रही है। दिन के समय भी लोग लाइट जलाकर चलने को मजबूर हैं, बहुत सुस्त नजर आ रहा है ट्रैफिक। यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द हाजिर होंगे।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।